तो yes, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है mdl की तरफ से, यानी कि mazagon dock shipbuilder limited की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। ये कंपनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आता है। इसमें आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री के Fresher कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। किसी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, Fresher एलिजिबल हैं। मेरिट के बेस पर सिलेक्शन होगा, कोई भी एग्जाम फीस नहीं लगेगा। तो इसमें कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट पहले बता देते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। ये वैकेंसी जो निकाली गई है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए निकाली गई है। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आप वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप वीडियो को छोड़कर जा रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के पास पहुँच सके जो अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं mazagon dock ship builder की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। इस कंपनी के बारे में आपको बताया तो ये कंपनी जो है एक मिनी मिनी रत्ना कंपनी है। Ministry of defence government of India के अंडर में ये कंपनी आता है। यहाँ पर देख सकते हैं वैकेंसी निकाली गई है डिप्लोमा और ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है और कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। बात करें यहाँ पर ग्रेजुएट और डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल वैकेंसी की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 170 वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पर ग्रेजुएट वालों के लिए और डिप्लोमा वालों के लिए यहाँ पर 120 वैकेंसीज निकाली गई हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम एज जो है 18 साल और मैक्सिमम 27 साल होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पर स्टाइपेंड की बात करें तो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो 9000 पर मंथ आपको अप्रेंट स्टाइपेंड देखने को मिलेगा ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए, और 8000 पर मंथ डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए इसमें स्टाइपेंड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बता देते हैं कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो अगर आप ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अगर आपने कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग के जो एलाइड ब्रांच हैं उससे अगर आपने ग्रेजुएट हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं civil engineering, electrical engineering, electronics and telecom engineering, इसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं शिप बिल्डिंग टेक्नोलॉजी में अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद बात करें डिप्लोमा इंजीनियरिंग के लिए तो अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किया है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। Computer engineering, electrical engineering, mechanical engineering, इन सभी ब्रांच के जो एलाइड ब्रांच होते हैं लाइक जैसे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में प्रोडक्शन होता है, ऑटोमोबाइल आता है, इन सबसे भी अगर आपने किया है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। रूल के अकॉर्डिंग आपको एज में रिलैक्सेशन देख, देखने को मिल जाएगा। ओनली इंडियन नेशनल के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा या डिग्री का जो भी सर्टिफिकेट है आपके पास वो A I C T, A I C T से मान्य होना चाहिए और आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो 1 अप्रैल 2019 के बाद का होना चाहिए। यानी कि अगर आपने डिप्लोमा या ग्रेजुएट कंप्लीट किया है 2019 के पहले तो आप इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। 2019 के बाद का है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
रूल के अकॉर्डिंग आपको एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो अप्रेंटिसशिप के रूल के अनुसार मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड भी देखने को मिलेगा। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो वन ईयर का ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग देखने को मिल जाएगा। और अगर आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप किया है या फिर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं हैं, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा अप्लाई करने के लिए, या फिर आप W W dot Mazagon dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर लिंक दिया गया है, इस लिंक को हम वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद चलिए डायरेक्ट बात कर लेते हैं हम सिलेक्शन प्रोसेस का। तो जो भी आपके डिप्लोमा या डिग्री में आपके पास परसेंटेज है उसी के हिसाब से कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, इसके बाद वहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ जो सर्टिफिकेट है और अपना क्वालिफिकेशन जो आपके पास सर्टिफिकेट है वो सब वहाँ पर आपको देना होगा। अगर आपके मन में कोई क्वेरी है इस वैकेंसी के रिगार्डिंग, यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, आप इस पर कॉल कर कर या फिर मेल कर कर पूछ सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस से। अप्लाई करने का अंतिम तिथि है ग्यारह जनवरी तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जो भी कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल होंगे वो लिस्ट आ जाएगा सोलह एक दो हज़ार चौबीस को। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा बाईस जनवरी को और जो आपका इसमें इंटरव्यू होगा वो तीस तक, इसमें बाईस से तीस तक इसमें इंटरव्यू होगा। mdl की तरफ से लेटेस्ट वैकेंसी, तो इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन का पीडीएफ है वो आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई करने का लिंक भी दिया गया है। तो इस प्रकार से टेक्निकल फील्ड रिलेटेड जॉब अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं Telegram भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस वैकेंसी के रिगार्डिंग आगे जो भी अपडेट आएगा Telegram चैनल पर देखने को मिल जाएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।